Hello everyone, welcome to my YouTube channel Minakshi maths classes. अब इस वीडियो में हम करेंगे जो चैप्टर हमारा 14 है कंस्ट्रक्शन। हमने स्टार्ट कर रखा है chapter number 14 construction, worksheet number 3। आज अभी हम करेंगे क्वेश्चन नंबर 2। ठीक है, यहाँ पर देखें इसमें क्या है। क्वेश्चन को पहले ध्यान से हम पढ़ेंगे। Construct an angle of 30 degree using compasses and ruler. ठीक है, तो पहला तो काम हमारा क्या है कि हमें कितना एंगल बनाना है, 30 डिग्री। मैं आपको दिखा देती हूँ, मैंने यहाँ पर आपको दिखाया, ये बस सिखाया भी था 30 डिग्री। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, 30 डिग्री का एंगल बनाना है। आगे वाला काम तो बाद में होगा, पहले तो हमें 30 डिग्री का एंगल बनाना है। ठीक है, तो हम यहाँ पर क्या कर लेते हैं, यहाँ पर मैं पहले सबसे पहले एक रे ले लेती हूँ। ठीक है, मैंने यहाँ पर ऐसे एक रे ले ली है। ठीक है, यहाँ पर इसको आप नेम दे दीजिए, यहाँ पर ये ओ और यहाँ पर आप कोई पॉइंट ए दे दीजिए। नेम कुछ भी लिख सकते हैं। कई बच्चे कमेंट करके पूछते हैं कि मैम आपने यहाँ से ए छोड़ दिया है, बी छोड़ दिया, तो बेटे इसमें कोई वो नहीं है, आप नेम लिखते टाइम कोई भी अल्फ़ाबेट यूज़ कर सकते हैं, बस वो कैपिटल अल्फ़ाबेट होना चाहिए। ठीक है, अब मुझे 30 डिग्री का एंगल बनाना है, जूम कर लेते हैं जिससे आपको ज़्यादा क्लियर नज़र आए। अब ठीक दिख रहा होगा। ठीक है, यहाँ पर अब आप क्या करोगे, आप अपनी कंपास जितनी भी ओपन करना चाहते हैं कर लें, एक ओ को सेंटर ले लें। ठीक है, ओ को सेंटर लेकर आप इस तरीके से एक आर्क लगा देंगे। ठीक है, आ गया, इतना क्लियर है। ठीक है, अब यहाँ पर यह ये जो आर्क थी इसने यहाँ पर कट किया, इसको आप नेम दे देंगे बी। ठीक है, कहाँ पर रखा था मैंने, ओ पर ऐसे सेंटर रखा था और अपनी आर्क को, अपनी कंपास को ऐसे घुमा दिया था, है ना। ठीक है, इस तरीके से अब हमारे पास ये बी पॉइंट आ गया। अब मुझे यहाँ पर कितने का एंगल बनाना है, उन्होंने हमें बताया है construct an angle of 30 degree. ठीक है, यहाँ देखिए 30 डिग्री। ठीक है, तो अब मुझे 30 डिग्री का एंगल बनाना है। आपको पता है, देखो 30 हमने कैसे बनाया था, 60 का हाफ, और मैंने बताया था जब आप बी पॉइंट पर रखकर ऐसे पहली आर्क लगाते हो तो वो कितने की होती है, 60 की। तो यहाँ पर हमारा ये कितने डिग्री का, अभी कितने का बना है, 60 का। ठीक है, यहाँ पर ये जो आपका सी पॉइंट आया है, अगर आप ओ को सी से मिलाकर आगे बढ़ा देंगे तो ये कितने का होगा, 60 का। ठीक है, क्लियर है, 60। उसको लाइन लगा के दिखाने की ज़रूरत नहीं होती, कहीं आप कई बुक्स में आपको ऐसे लगा हुआ मिलेगा इस तरीके से, चाहो तो यहाँ लगा भी दो, उससे कोई फ़र्क नहीं है। ठीक है, ऐसे क्योंकि ऐसे कट करके दिखा देते हैं। ठीक है, अगर आप ऐसे कर भी दें तो ये अभी ये कितने का बना है, 60 का। ठीक है, अब 60 का हाफ कर देंगे तो कितना हो जाएगा, 30। हाफ करने के लिए मुझे कौन से पॉइंट की ज़रूरत है, बी और सी। मीन्स ये जो बी सी आर का है ना, ये बी सी, इसका हाफ कर दूंगी। अगर देखो 60 का हाफ कितना होता है, 30, तो मैं किस किस पॉइंट का यूज़ करूँगी, बी पॉइंट का। ठीक है, बी पॉइंट पर रखेंगे, एक आर्क इधर ऐसे लगाएंगे। ठीक है, अब की बार कहाँ रखेंगे, सी पॉइंट पर, ये रहा आपका सी पॉइंट। ठीक है, यहाँ सी पॉइंट पर रखेंगे और इस आर्क को कट कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर आपकी आर्क कट हो गई है, एक नया पॉइंट आया, इस पॉइंट को नेम हम दे देंगे डी।
ठीक है, अब हमें किसको मिलाना है, क्योंकि उन्होंने बोला था make an angle of, construct an angle of 30 degree, ठीक है। तो डी को किससे मिला देंगे, ओ से। ये डी आपका किसका एंगल बनाएगा, 30 का, तो डी को मिला देंगे ओ से। उन्होंने बोला है construct an angle of 30 degree, तो ये डार्क लाइन आएगी क्योंकि उन्होंने खुद बोला कि कंस्ट्रक्ट करें, तो हमने बना दिया यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर ये हमारा कितने का आ गया है, 30 डिग्री का एंगल। मैं आपको दिखा देती हूँ, यहाँ देखिए, ठीक है, देखिए 30 पे आया तो ये आपका 30 डिग्री का एंगल बन चुका है। अब इसके बाद हमें क्या करना है, एक बार स्टेटमेंट मैं आपको दिखा देती हूँ। <clears throat> यहाँ देखिए, construct an angle of 30 degree using compasses and ruler, हो चुका है इतना तक, तो यहाँ ये 30 बन चुका है, <clears throat> ठीक है। आप यहाँ चाहे तो यहाँ इसको ऐसे लिख दें 60, ये 60 है यहाँ पर, यहाँ पर ये ऐसे, ठीक है, ये आपका ये कितना आया है 30, ऐसे लिख सकते हैं इसको, ठीक है। यहाँ पर इसका नेम दे दें, इस पॉइंट का नेम क्या है, ई, ठीक है। अब आपको क्या करना है, now construct an angle of measure 15 degree using compasses. अब आपको इसका भी हाफ करना है क्योंकि आपको 15 बनाना है। अब आप ये बताएँ 30 का हाफ कितना होता है, अगर आपके पास 30 रुपीज़ हैं, हाफ आपने खर्च कर दिया तो आपके पास कितने रहेंगे, ठीक है। 30 है, 30 का हाफ 2 से डिवाइड कर दे, टू वन ज़ार टू, टू वन ज़ार टू, टू फाइव ज़ार टेन, तो 15, ठीक है। तो मीन्स मुझे 30 का हाफ करना पड़ेगा। अब 30 एंगल किससे बना है, देखो ये वाला है 30 एंगल, ठीक है। तो कौन इस आर्क को इसने किस किस पॉइंट पर कट किया है, एक तो इस पॉइंट पर कट किया ये ई और एक ये वाला बी, ठीक है, क्योंकि ये वाला एंगल 30 है। तो आपको ये देखना होता है ये आर्क, ये जो राउंड वाली आर्क होती है ये किस किस पॉइंट पर कट करती है, एक तो बी पॉइंट पर और एक ई पॉइंट पर। तो आपके लिए कौन से दो पॉइंट इंपॉर्टेंट है, बी एंड ई, ठीक है, ये वाला बी पॉइंट और ये वाला ई पॉइंट, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, बी पॉइंट पर रखेंगे, एक आर्क लगाएँगे, चाहे तो थोड़ा सा इसको ओपन, क्योंकि देखिए अगर आप यहीं पर लगाते हैं तो काफ़ी ये टाइट हो जाएगा, थोड़ा सा आप अपने कंपास को ज़्यादा ओपन कर लें, ठीक है। बी पर रखें, एक आर्क लगाएँ, ठीक है, ऐसे लगा दी, ठीक है। कहाँ से लगाई है मैंने, बी से। जितनी ओपन है उतनी ओपन रहने देंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, उससे भी बन जाएगा। यहाँ पर आई है, अब की बार कहाँ से, ई पॉइंट से, देखो ये वाला ई पॉइंट है, ठीक है। यहाँ पर मैंने अपनी, ये देखो यहाँ पर ये जो नोक है यहाँ पर रखी है, ई पर रखें और इस वाले आर्क को कट कर दें, ठीक है। देखिए यहाँ पर कट किया है, ठीक है, यहाँ पर कट किया है, इसको हम नेम दे देंगे ई एफ, नेम दे देती हूँ मैं इसको, ठीक है, एफ। अब एफ पॉइंट को ओ से मिला देंगे, एफ पॉइंट को मिलाएंगे ओ से, ठीक है। ये हो गया आपका एफ पॉइंट और ये आ गया आपका ओ, ठीक है। तो ये आपका बन जाएगा 15 डिग्री। इसके अंदर आप यहाँ लिख देंगे 15 डिग्री। एक बार प्रोटेक्टर से देख लेते हैं कि हमारा सही बना भी है या नहीं बना है, ठीक है। प्रोटेक्टर सेट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ हमने ऐसे प्रोटेक्टर सेट किया है, ठीक है, अब आप यहाँ पर देखेंगे बिल्कुल एग्जैक्ट सेट करना होता है आपको, ऊपर नीचे कहीं ना करें। ठीक है, अब आप यहाँ पर देखें ये मैंने यहाँ नीचे इस लाइन पर सेट किया है, थोड़ा और जूम करके दिखा देती हूँ आपको। ठीक है, यहाँ पर बिल्कुल यहाँ नीचे हमारी ज़ीरो है। अब आप यहाँ देखें, पेंसिल से बताती हूँ आपको, ये देखो ये वाली लाइन है हमारी, ठीक है, यही वाली थी ना एफ वाली सबसे लास्ट में, मीन्स ये वाली, ये वाली लाइन आपकी कहाँ गई है, टेन और ट्वेंटी के बीच में। अब टेन और ट्वेंटी के बीच में कौन सा नंबर होता है, फिफ्टीन। ठीक है, तो आपका कौन सा एंगल बन गया है, 15 डिग्री का। ठीक है, तो यहाँ इस वीडियो में मैंने आपको क्वेश्चन नंबर सेकंड करवाया है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को subscribe करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.